हालो फ्रेंड्स वेलकम टो आवर चैनल फिजिक्स पॉइंट बाई रविंद्र और जैसा कि आप जानते हैं कि प्रिवेस किलास में हमने नाभी के सेलेन और विखंडन में हमने अंतर को डिसकस किया था आज का जो हमारा जो टोपिक है वो नाभी के सेलेन में उत्सर्जित उर मतलब हम यहां पर यह कैलकुलेट करेंगे कि नाभी के विखंडन की तुलना में नाभी के सेलेन जो है उसमें उर्जा अधिकुछ सर्जित होती है या नाभी के विखंडन में उर्जा अधिकुछ सर्जित होती है तो इस हम इस प्रोसेस कौम यहां पर समझेंगे तो देख कानाभी यहाँ पर Ц empically करेंगे कि जो माइब के विठनां की तुलना में है नाभी के संहलन पर कितनी उट जाक उच्छा होता है इसलिए हम यहां पर पूरी कितनी उठागा उसके विसके सबसे पहले calculate करेंगे उसके बाद में यह देख लेंगे कि उसके तुलना में कितना क्या हो रहा है तो देखो हमने यहां पर बता है कि deuterium 1s2 के दो नाभिक जो हैं वो सेनलित होकर क्या करते हैं एक tritium का नाभिक बनाते हैं तो देखो यह एक deuterium है और यह भी एक deuterium है 1s2 अभी एक tritium का नाभिक बनाते हैं पलस एक हाइडोजन का नाभिक भी यहां पर रहता है प्लस चार मेगा एलक्ट्रोन वोल्ट जो है एनर्जी का यहां पर उत्सर्जन होता है मतलब दो deuterium के नाभिक जब सैनलित होते हैं तो कितनी एनर्जी का उत्सर्जन होता है चार मेगा एलक्ट्रोन वोल्ट अब देखो ट्राइटियम यह जो ट्राइटियम बना नाभिक पुने deuterium सैनलित होकर क्या बनाएदागा 2HE4 मतलब helium का नाभिक बनाता है जो ट्राइटियम जो नाभिक है वह क्या होगा पुने सैनलित होगा किसके साथ deuterium के साथ और क्या बनाएगा helium का नाभिक बनाएगा मतलब हमने सबसे पहले दो डूटीरियम के नाभिग लिए थे और अब एक दो डूटीरियम के नाभिग एक ट्राइटियम को बना रहे हैं और फिर एक ट्राइटियम का नाभिग है पुने किसे साथ सैनलित होगा डूटीरियम के साथ सैनलित होगा और क्या बनाएगा तू एचिव और हीलियम का यहां पे तीन डूटिरियम के नाबिक लिए हैं क्योंकि ट्राइटियम बना है वो भी तो डूटिरियम से ही बना है तो सबसे पहले तो यह तो इंटरिनल प्रोसेस होगे कि ट्राइटियम कैसे बना है तो तीन जो डूटिरियम जो नाभिक हैं उनको लेने पर हमें क्या मिलता है एक तो टूएची फॉर मिलता है और एक न्यूट्रोन का उत्सर्जन होता है और देखो यह टोटल एनरजी इसको हम जोड़ देंगे तो सत्रा और चार इकिस 21.6 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट समीकन एक वह दो को जोड़ने पर समीकन एक वह दो को जोड़ने पर जब आप समीकन एक को दो को जोड़ोगे तो लेफ्ट एंड साइड जो है इनको और इनको जोड़ेंगे और राइट एंड साइड जो है ना देखो लेफ्ट एंड साइड को इनको जोड़ेंगे और यह चैनल आपने प्लॉश वेडियों के साथ लेफटन साइट साइट से और Süd students हम एऽ आप एड़ किया है तो जब हम दोनों को एड़ करेंगे तो दो तेको सबसे पहले डिटेर्म के देखो कितने होगे एक दो और तीन हमhof lady 1 2 औरती और यह ऐसेैं एक बार तो ज्ढ़ा माथा पॉस्टी करने की वह बात नहीं कि जैसे इनको जोड़ा है की देखो सबसे पहले 1H2 1H2 1H3 1H1 1H2 तो यह पूरा यहाँ पर ट्रम यहाँ पर हमने लिख लिए उसके बाद में यह जो सारी ट्रम है यहाँ पर हमने लिख लिए 1H3 1H1 और देखो 17 और 4 तो 21 पॉइंट 6 मेगा एलक्टोन वोल्ट हो गया फिर 2H4 और एक न्यूट्रोन तो यह सारा हमने यहाँ पर लिख लिए अब देखो देखो कभी आपने mathematical calculation की जैसे आपने लिखा कि 2X square प्लस 3X बराबर X square प्लस 4 तो देखो यहाँ पर दो X square देखो दोनु साइड में तो हम देखो जो बराबर के दोनु साइड में जो क्वांटिटी होनी उनको कैंसिल कर देते हैं उस हिसाब से नॉर्मल जो multiplication उसको यहाँ पर अपलाई किया है तो उसी प्रकार देखो यहाँ पर यहाँ पर इधर भी है और इधर भी है बाकी कोई ऐसी ट्रम नहीं है तो देखो यहाँ पर हम देखो कंक्लूजन जैसा कि हमने लिख है यहाँ पर भी जो प्रोसेस किया उसी का conclusion लिखते हैं आता है इस पस्ट है कि तीन डूटीरियम के नाभिक सेंलित होकर सेंलित होकर क्या बनाते हैं 2HE4 नाभिक का निर्मान करते हैं और इसमें 21.6 मेगा एलेक्टरोन वोल्ट एनरजी मुफ्त होती है ओवरॉल देखो आप कहोगे कि सारा मने तो यहां पर तो डूटीरियम ने लिया है तो ट्राइटियम लिया है तो ट्राइटियम भी तो कैसे बनाएं आप देखो यहां पर प्रोसेस देखो ट्राइटियम कैसे बनाएं दो डूटीरियम के नाभिक सेंलित होंगे तभी तो ट्राइटियम मनाएं फिर ट्राइटियम क्या ह करते हैं और एक हाइडोजन बनाते हैं तो यह कुछ सारा इसका प्रोडेक्ट है तो ऐसे कह सकते हैं कि तो इस पस्ट है कि तीन डूटिरियम के नाविक जो है वह सेलित होकर तुएची फॉर नाविका क्या करते हैं निर्मान करते हैं और इसमें 21.6 मेगा एलेक्ट्रोंगोल् तीन जो डूटिरियम के जो नाविक हैं उनके सेलियन से कितनी उर्जा प्राप्त होती है तीन डूटिरियम वन एस टू परमानों के सेलियन से प्राप्त जो उर्जा है वह कितनी है 21.6 मेगा एलेक्ट्रोंगोल्ट तो एक परमानों के इससे में कितनी उर्जाई तो एक वन एच्टू परमानों से प्राप्त उर्जा एक वन एच्टू परमानों से प्राप्त उर्जा कितनी हो जाएगी 21.6 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट बाई 3 तो हो गए 7.2 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट अब देगो एक परमानों से कितनी उर्जा में प्राप्त हो रही है 7.2 मेगा कितनी होती है तो वो कितनी आउगादरो संख्या के बराबर होगी 6.02 गुणा 10 की पावर 23 तो देखो एक मोल जो डूटिरियम जो परमाणू होंगे उनका भार कितना होगा 0.02 kg होता है जैसे आपने एक मोल की जब 11th किलास में देफिनेशन पढ़ोगी तो एक मोल जो होता है वो कार्बन के 0.02 kg के एक्वल होता है जब हमने AME में जब मास कैलकुलेट किया था तब भी वहाँ पर भी इस कैलकुलेशन को किया था तो दर्यमान संक्या से उसका पता चल जाता है खेने का मतलब तो देखो देखो कार्बन सी सिख्स बारा तो इसका एक मोल का दर्यमान कितना होता है 0.012 kg वैसे ही वन एस्टू का क्या हो जाएगा वन एस्टू का तो 0.002 kg ऐसे ही तो होगा कि तो तो देखो एक मोल वन एस्टू परमानों में एक मोल वन एस्टू में परमानों की संक्या कितनी होगी आओ गादरो संक्या के बराबर 6.023 इंटू 10 to the power 23 अब देखो एक मोल वन एस्टू में परमानों जो है उनका दर्यमान कितना होगा 0.02 kg में परमानों की संक्या कितनी हो जाएगी वही क्या हो जाएगी आओगादरों संख्या के बराबर अब देखो मैं तो अगर इसको दो केजी करना पड़े हमें इसको क्या करना पड़े दो केजी करना पड़े तो दोनु साइड में क्या करेंगे हम अजार से गुणा करें तो दो केजी में परमानों की संख्या बिर्वाइब कि किसे के बराबर होगी six point zero 2 गुना दस़्टी पावर 26 अब सब्सक्राइब देखो 22 में डिक टी रियम में परमाणू झाल कितने हो जायेगी six point zero two गुना प्रमानों की संख्या कितनी हो जाएगी बाग दे देंगे दो का तो एक केजी डिटीरियम में परमानों की संख्या कितनी हो जाएगी 3.01 into 10 to the power 26 तो 1 kg डूटिरियम में परमाणू की संक्या कितनी हो गई 3.01 into 10 to the power 26 आप देखो आपको क्या करता है देखो आपको पता है कि 1H2 परमाणू के सैलेन से एक जो है 1H2 परमाणू है उसके सैलेन से कितनी एनर्जी यह मिल रही है जैसे 3 डूटिरियम परमाणू सैलेन कर रहे हैं तो 21.6 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट एनर्जी में मिल रही थी तो पर एटम कितनी एनर्जी हमें मिल रही थी तो वो थी 7.2 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट मतलब एक डूटिरियम परमाणू के सैलेंच से कितनी एनरजी मिल रही है 7.2 मेगा एलेक्टोन वोल्ट तो एक केजी 1S2 परमाणू के सैलेंच से कितनी एनरजी मिलेगी तो एक केजी में डूटिरियम के कितने परमाणू है तो 1 kg में deuterium पर्मानों की संख्या into 1 deuterium पर्मानों से प्राप तुर्जा तो देखो 1 kg में deuterium पर्मानों की संख्या कितनी है 3.01 गुणा 10 की पावर 26 और एक deuterium से कितना हमें energy मिले 7.2 मेगा एलक्टरोन वॉल्ट तो देखो यहाँ पे जो total जो energy है न 3.01 ये तो इंटू 10 to the power 26 तो परमानों की संख्या होगी एक किलो डूटीरियम में और देखो साथ पॉइंट दो ऐसे कैसे देखो साथ पॉइंट दो ऐसे कैसे और मेगा मतलब होता है 10 to the power 6 और इलेक्ट्रोन वोल्ट को जूल में लिखेंगे तो देखो 1.6 into 10 to the power माइनस 19 जूल तो देखो एक एलेक्ट्रोन वोल्ट बराबर होता है 1.6 into 90 10 to the power 19 जूल तो देखो यह जो है ना 10 to 33 तो देखो यहां पर जो पावर देखते हैं हम देखो 26 26 और 6 32 हो गया और 32 में से 19 गया 32 में से 19 जाएगा तो कितना बचेगा 3 और 1 तेरा ही तो बचेगा तो यह जो है ना 13 है यह कितना है 13 है तो देखो इनको मल्टिप्लाइ किया 3.01 को 7.2 को 1.6 को तो यह 21.67 दो स्वरी इसको और इसको मल्टिप्लाइ किया भी तो एक पॉइंट 6 को ऐसे कैसे रहना दिया फिर इसको 10 की पावर 13 हो गया अब एक पॉइंट 6 को इससे मल्टिप्लाइ करेंगे तो हो जाएगा 34.56 और यह 10 की पावर 13 जूल ऐसे कैसे तो देखो हम यहाँ पे कंक्लूजन क्या निकालते हैं देखो नाभी के जो विखंडन से जाना 1 केजी एक केजी हमने लिया था यूरेनियम बाणवाय 235 उसके जो विखंडन से हमें जो उर्जा मिलती है वो कितनी मिलती है 8.2 गुणा 10 की पावर 23 जूल और एक केजी डूटिरियम के विखंडन से हमें कितनी एनरजी मिल रही है 34.56 इंटू 10 टू दी पावर 13 जूल तो देखो लगबग इसकी इन चार पॉंट दो गुणा है यह लगबग इसकी क्या है चार पॉंट दो गुणा है तो देखो हम कंक्लूजन के रूप में क्या लिख सकते हैं और आता है एक केजी डूटिरियम के सैलें से प्राप्त एक केजी यूरेनियम बाणवे 235 के विखंडन से प्राप्त है उर्जा की उर्जा से लगबग 4.2 गुणा अधिक है मतलब विखंडन से इतनी एनरजी मिलती है तो देखो हम ऐसे कह सकते हैं कि जो सैलेन जो होता है न उसमें एनरजी जादा मिलती है लेकिन हमारा दुरभागी ये कि सै सकती है एक बहुत एनरजी की जो हम हमारी जो समझ्य है वह बहुत कुछ हज तक रिजोल हो सकती है जैसा कि आपको पता है कि जितने भी न्यूक्लियर रियक्टर होते न उसमें नाभी के विखंडन होता है और उनी में अगर नाभी के सैलेन हो तो 4.2 गुणा एनरजी हमें ज्यादा प्राप्त हो लेकिन आपको पता है कि हमारे जो न्यूक्लियर रियक्टर है न वो सारे जो हैं वो कंट्रोल चेंड रियक्शन होती है और जब कि नाभी के सैलेन है ने इसको भी कंट्रोल नहीं किया जा सकता है दूसरी चीजे और हमारी जो 90 परशेंट तक की जो बिजली की जो आपूर्ती होती है वो कोईले पर आधारित है किस पर आधारित है कोईले पर आधारित है तो अगर नाभी के सैलेन हो जाए और वो कंट्रोल हो जाए तो हमारी जो बिजली की जो समझे हैं वो हम बहुत कुछ हज तक एनरजी की जो प्रोब्लम उसको हम सोल कर सकते हैं तो आपको एक्जाम में पूछा जा सकता है कि नाभी के सेलेन की तुलना में नाभी के विखंडन में जो उर्जा का जो प्राप्त होती है तो कोगे चार पॉइंट दो गुणा जो हेनर्जी वो ज्यादा मिलती है तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स क्लास में और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक जैहिंद नमस्ते